कुत्तों की खतरनाक मानी जाने वाली नसल पिटबूल के हमले का एक मामला सिटी ब्यूटिफुल चनिगर में सामने आया है बड़ी बात ये है कि कुत्ते ने बच्ची को उपचार के बाद दोबारा कार दिया इस बार पुलिस ने कारवाई करते हुए मालिक पर मामला दर्श किया है देखे रिपोर्ट पिटबूल नसल के डॉग को देखकर हर कोई सहम और डर जाता है क्योंकि देश भर से पिटबूल नामक नसल के डॉग अटैकिंग और काटने की वीडियो सोशल मीडिया और खबरों में आय दिन परकाशित होती रहती है जबकि कई देशों में इस नसल को पालने पर रोक लगा रखी है पिटबूल का एक वीडियो कायदे कानून का पालन करने वाले शहर चन्डिगर से सामने आया जहां सेक्टर 30 की मकान नमबर 104 में रहने वाली 12 साल की मासूम अनुरीत कॉल को कुछ दिन पहले पिटबूल ब्रीट के एक पालतु डॉग ने बुरे दहें काटा था अभी उस मासूम का इलाज चल ही रहा था कि दोबारा उसी पिटबूल डॉग ने फिर से बच्ची को जखमी कर दिया पिटबूल डॉग के अटैकिंग और जखमी करने की आए दिन कोई ना कोई ऐसी खबर सोशल मीडिया पर सामने आती रहती है अकसर अख़बारों और नूज चैनल्स पर भी पिटबूल से जड़ी खबरें सामने आ रही है वही लोग भी पिटबूल नामक इस खतरनाक नसल की डॉग को पालने से बाज नहीं आते वही परश्यासन इस और ध्यान नहीं दे रहा हाला कि कुछ अधिकारियों को भी पिटबूल कार चुके हैं लेकिन परश्यासन की तरफ से कोई ठोस कारवाई आज तक नहीं की गई वही ऐसे खतरनाक नसल की डॉग को पालने पर तो पूर्णते पाबंदी लगा देनी चाहिए ऐसी मांग कई बार लोग उठा चुके हैं स्पेशल डेस्क खबरे अभी तक कि अबतार चुके हैं